हालो बच्यो दिस वंबिर जीन धाड और हम लोग पढ़ रहे हैं कैपसिटर कापसिटर की स्टी में हमने लास टायम सीखा था किकिस तरीके से ड Insurance को योजर करते हैं कैपसिटर और डिariat cuz से नुमेरिकल से बंते हमने सीखा था बट आज हम लोग Energy के बारे में बात कस कर चुके थे किसी भी कापसिटर में जो energy store होती है energy store होती है u is equal to half cv square दूसरा formula is का u is equal to half q square by c और third one हमने सीखा था u is equal to half qv देखे मैं आपको यहाँ पर बता हूँ तो energy में तब भी हम बात करते है energy storage का मतलब होता है कि कितना work किया गया तो वर्डन का formula होता है q into v और अगर वर्डन का formula q into v है यानि कि battery ने work q into v किया तो capacitor में कितनी energy store होनी चीए जितना work किया गया लेकिन capacitor में कितनी energy store होती हाफ into q into v कहने का पतलब यह होगा कि qv work किया लेकिन store हुआ वो आधा half qv store हुआ तो आधी energy कहा गई एक और example लेते हैं एक और अच्छे example लेते हैं मेरी बात को भूँआ धंक से सुनिएगा माल लीजी हमारे पास एक capacitor है यह capacitor starting में अंचार्ज था हमने इस capacitor को connect कर दिया एक external battery से जैसी हम इसको battery से connect करते हैं और इस battery का potential माल लीजी यह है V तब हमने इसको V voltage, V potential की battery से connect किया जो कि यह वाला positive में यह वाला negative तो यहां से कितना charge इसके पास जाके store हुआ होगा अच्छा इसकी capacitance अगर C है और इसको V voltage की battery से जोड़ा गया तो charge का formula होता है Q is equal to C V C capacitance V जिसमी battery से जोड़ा हुआ है तो यहां पर यह positive प्रेट से जोड़ा इसलिए क्या हो गया होगा यहां पर positive C V और यहां पर negative C V पच्छों अगर हम लोग बात करें यहां पर तो positive C V, negative C V और इसकी energy कितनी है यहां पर तो answer है half C V square यह इसमें energy storage है battery ने कितना work किया तो work done by the battery निकालते है तो work done का formula क्या होता है work done हम निकालते है Q into V Q कितना यहां से flow हुआ कितना charge यहां पर पहुँचा C V V कितना था यहां पर potential कितना था V तो यहां से यह क्या बन गया C V square यहनि कि battery ने work किया that is C V square यहां से हम लोग C V square काम कर रहे है लेकिन वहां पर store होता है half C V square तो यह energy का loss कितना हुआ energy का loss कैसे हुआ इस सब चीजों को हम लोग आज सीखने वाले हैं तो आप pen copy निकाल दीजिए और बने रहे हैं बिलकुल मेरे साथ कि किस तरह से मैं आपको बताता हूँ चीजों को किस तरह से में energy loss निकालते हैं energy loss कैसे होता है क्यों होता है पूरी के पूरी कहाने डिसकस करने वाले है आईए मैं start करता हूँ तो बच्चों हम लोगों को सबसे important बात यह होना चाहिए कि capacitor के energy के formula है वो हमें पूरे पढ़े होने चाहिए कि यह हमारे पास energy के formula है और फिर उस पर किस तरह के questions बनते हैं उसके हम कहानी start कर लेते हैं यह जो हम आपको capture पढ़ा रहा हूँ that is after study state मतलब यहाँ पर हमें कहीं बर भी capacitor के diagram में या circuit diagram में resistor नहीं बनाऊंगा उसका मतलब यह हुआ कि हम assume करेंगी क्रेस्ट उसमें है तो यहाँ पर जो half cv square का loss हुआ था वो half cv square का loss कैसे हुआ था क्योंकि हमने भी अभी मैंने आपको बता है cv square battery never किया बट वहाँ पर पहुँचा half cv square तो इसका मतलब क्या हुआ half cv square का loss हो गया और जो half cv square का loss हुआ वो half cv square का loss किस form में हुआ तो अनसरे तब charges flow हो रहे होते हैं तो उन charges के flow के समय heat generate होती है और उस heat generation में heat loss की form energy loss हो जाती है तो हम calculate करने वाले हैं heat loss क्या calculate कर ले हमने topic किना क्या होगा आज का तो हम topic होगा heat loss heat loss बच्चों मेरी बात पर ध्यान देना हम heat loss calculate करेंगे पहले एक काम करते हैं हम इसका formula बना लेता है ति किस तरह का formula होगा उस heat loss के formula को मैं आपके सामने discuss कर देता हूँ heat loss का formula होता है that is equal to work done by the battery work done by the battery minus bracket start mind it minus bracket start final energy final energy कितनी है इसके पास minus initial energy of the capacitor minus initial energy of the capacitor तो work done by the battery final energy minus initial energy को हम लोग use करके calculate किया करते हैं कि कितना heat की form में loss हुआ मैं इसका आज derivation भी आपको सिखाने वाला हूँ right तो heat का जो loss हुआ उसको कैसे निकालेंगे तो आई एक example लेते है माली जी हमारे पास पहले कोई capacitor है right और जो capacitor हमारे पास है वो पहले charge था माल लीजिए किसी भी 3V से 3V की बेटे से charge था positive negative अब हमने क्या किया उस charge capacitor को किसी external source से जोड दिया यहाँ पर हमने उसे किसी external source से जोड दिया और जो external source हमने यहाँ पर लगाया मालनी जी हमने लगा दिया 5V का positive and negative तब यह 3V का charge capacitor हमने 5V की बेटेरी से जोड़ा तो यहाँ पर heat की form में heat की form में कुछ energy loss हुई होगी और आप से पूछा गया find that heat loss उस heat loss को निकाले कि कितनी energy heat की form में loss हुई है तो उस heat loss को निकालने की कहानी में आपको समझाने जा रहा हूँ बच्चों यहाँ तक मैं इस वाले जो part की बात पर यहाँ एक switch लगा होता है switch यह है कि तब हमने on किया उसे पहले इसके पास charge था तो पहले इसके पास charge कितना था अगर माली जी यह already 3V की बैटरी से जोड़ा हुआ था तो हमारे पास charge निकालने का formula क्या है q is equal to cv capacity sense इसकी c है अगर यह 3V की बैटरी से जोड़ा हुआ है तो इसके पास यहाँ पर कितना charge है plus 3cv चीजों का बहुत ध्यान से समझते रहें और लिखते रहें यहाँ की capacitor C battery 3V already जोड़ा हुआ था पहले तो इसके पास charge कितना plus cv और यहाँ पर कितना minus 3cv plus 3cv and minus 3cv उसके बाद हमने क्या किया इस capacitor को उठा के हमने इस 5V की बैटरी से जोड़ दिया है plus minus ऐसे हमने इसको combine किया तब हम इसमें 5V की बैटरी लगाते है तो यहाँ पर कितना charge आ जाएगा अगर कैपिसन किसी है तो answer है यहाँ पर भी वाईसा plus 5cv आ जाएगा और यहाँ पर कितना जाएगा minus 5cv अगर इसमें energy यहाँ पर plus 5 plus 3cv है यहाँ पर कितनी होगी 5 3cv इसका मनदब क्या हुआ charge, charge, sorry not energy, charge, यहाँ का charge कितना है plus 3cv, यहाँ का charge है plus 5cv, तो यहाँ से charge बढ़ा, यहाँ कि 3cv यहाँ पर था, बढ़के कितना हो गया 5cv, तो इसका मनदब यहां से charge flow हुआ होगा, कितना charge flow हुआ होगा, answer है 2CV charge यहां से flow हुआ होगा, तब इस battery ने 2CV charge यहां से flow कराया होगा, तो उस 2CV charge के flow होने से यह कितना हो गया, 5CV, क्योंकि पहले कितना था इसके पास, 3CV, तो इसने कितना flow करा दिया होगा, 2CV flow करा दिया होगा, अच्छ का formula होता है Q into V कितना charge flow हुआ 2CV 2CV charge flow हुआ into कितनी batteries उड़ा हो था 5V मैं यहाँ पर लिख रहा हूं कितना हो गया 5 to 10 10CV square means जो work done किया battery ने वो work done कितना किया वो work done किया 10CV square यहाँ पर final energy क्योंकि क्यों यहाँ पर charge आगया तो final energy का formula क्या होता है final energy का formula होता है half यह energy का formula होता हाफ C कितना है तो C ही है व कितना है 5 और क्या-का उसने V का square तो इसका मतले हम यहाँ पर 5 V का square favour, 5 V square करेंगे तो क्या लिखेंगे यहाँ 25 कितना हो जाएगा 25 V square यहाँ पर होगी आपका 25 V Square इसको solve करके हमारे पास आता है साड़े बारा साड़े बारा cv square cv square ये अपने पास क्या है ये आपकी final energy finally ये है अपना circuit तो इसके पास कितनी energy है 12.5 cv square initially कितनी है initial energy निकालेंगे तो फिर से वही formula अपना कौन सा half cv square का तो half capsons कितना है c है v कितना है कितने से उड़ा होता पहले 3 से तो यहाँ पर कितना हो गया 3v का square और इसको solve करके हम लोग लिखेंगे तो इसको solve करके आता है अपने पास माल लीजिए 3 is a 9 और 9 by 2 is what 4.5 साड़े 4 cv square ओकी बच्चों यह आपके पास क्या ही initial energy यह आपके पास initial energy है यहां से में क्या निकाला final energy यह क्या क्या हुआ work done heat loss का formula क्या हो गया simple है heat loss का formula क्या हुआ work done अच्छा मैं direct value put करता हूं work done कितना हुआ यहां से हमने बच्चों निकाला था अभी 10 cv square यह आपका 10 cv square minus का sign forgotten by the battery निकाला मैं लिखा यहां पे minus का sign bracket start final energy कितनी है final energy कितनी है यह है final energy 12.5 cv square minus initial energy कितनी है 4.5 cv square clear है यहां से यह पूरी कहानी कि समझ आती है यहां से साड़े 12 मैं से क्या हुआ साड़े चार चला गया वाई साब अगर माल लीजिए मैं आप कहता हूँ कि 12 में 4 गया तो कितना बचा 8 अब साड़े बारा में 4 गया तो कितना बचा 8 हमारे पास यहां से कितना बचता है यह अपने पास बच गया 10 CV स्क्वेर माइनस यहां से बचा आपने पास 8 8 CV स्क्वेर अब यह 10 में से आठ गया कितना 2 तो यहां से क्या है आपके पास 2 CV स्क्वेर यह आपके पास क्या है हीट लॉस यह आपके पास हीट लॉस आया तो हीट लॉस कितना हुआ तो हीट लॉस हो आपके पास 2 cv square यहाँ पर 10 क्या है आपका वगडन, यहाँ पर 12 cv square क्या आपका final energy 4.5 cv square क्या आपका initial energy, formula में value put किया हमने उसको solve किया साड़े बारे बारे से 4, बहुत simple सा है और यहाँ से आपने इसको calculate करें, मैं आपको कुस टाइम देदा हम बहुत जल्दी से आप इसको लिख लीजिएगा pause करके वीडियो कि किस तरीके से हमने इसका वगडन निकाला, किस तरीके से हमने इसको solve किया, और solve करने के बाद क्या-क्या results आते हैं, फिर इसके बाद मैं आपको एक और question देने वाला हूँ और उस question ही calculate करना है, heat loss कैसे होगा, वो मैंने आपको बताया कि तब charge flow होते हैं, तो charge इसके flow होने के बएज़ से heat loss हो जाता है फिर मैंने आपको बताया कि जो heat loss हुआ उस heat loss को कैसे calculate करते हैं तो उसके simple सा formula में लिया था work done, work done, work done minus bracket start final energy minus initial energy यह अपने दिमाग में बिठा लिया आप बिलकुल से आईए एक और example देखते हैं, माल लीजी हमारे पास यह फिर से एक circuit diagram है यह capacitor यह capacitor की minus plate जोड़ी हुई है V से plus यहाँ पर देखा हमने यहाँ पर देखा तो एक battery लगी हुई है battery का यह वाला minus यह प्लेस और यहाँ पर भी यह जोड़ा हुआ है minus plus 2V से माल लीजीए अब आपसे पूछा गया कि बताइए कितना heat loss हुआ तब हम यहाँ पर और यह चार्ज capacitor को 2V की battery से जोड़के switch on करते हैं बच्चो स्टार्ट करना है जल्दी से VV की battery से पहले जोड़ा हुआ था तो यहाँ का कितना charge था minus CV यहाँ का कितना था plus CV हमने switch on किया और 2V की battery से जोड़ दिया अगर हमने switch on करके 2V की battery से जोड़ दिया तो 2V की battery से जोड़ने के बाद ध्यान से सुने वही same जो previous method में यूज़ किया था वही काम में कर रहा हूँ के वहल आप लोग ध्यान से सुनते रहें और इसे लिखते रहें 2V की battery से जोड़ा यह positive यह negative यह 2V यहाँ का charge कितना आएगा बिच्चो 2V से जोड़ा है तो क्या 2CV minus और यहाँ पर क्या आएगा plus 2CV क्यूंकि भई अगर यहाँ से कुछ charge flow होगा तो कितना charge flow होगा यहाँ से CV charge गया होगा तब CV charge गया होगा तभी तो वो 2CV हुआ तो यहाँ पर अगर यह 2CV हो जाता है और यह आपका minus CV यह पूरा पूरा setup हमारा ऐसा हो जाता है तो वह में क्या करना है, वह में निकालना, work done by the battery, इस बैटरी ने कितना work किया, उसको plus 2CV करने के लिए, तो what done by battery का formula, फिर से मैं आपको बता रहा हूं, बच्चो, work is equal to Q into V, यह आप तो आ जाना चाहिए, Q क्या लिखा रहे है, CV into 2V, that is what, 2CV square, यह work किया, बैटरी ने, यह फाइन अनर्जी आती है, क्या, एनर्जी का formula, half CV square, V कौन है, 2V, 2V का square, 4V square, half था यहां पर, तो चलो मैं लिखी देता हूं, यह हमने यहां पर लिख दिया, 4V square, अब यहां से यह कितना बच गया, यहां से यह मारा गया, और इधर क्या हो गया, इधर आपके पास बच गया 2CV square, अच्छा, आपको तो यह वाली बात समझा रही होगी कि भाई साब, इसके पास तो एनर्जी जो store है, वो 2CV square है, है ना, और 2CV square ही हमने work किया है, oh my god, यह तो चमतकार होगी है, इसके पहले से भी एनर्जी थी, कितनी एनर्जी थी वो, वो एनर्जी थी, इसके पास half CV square, कितनी एनर्जी थी थी, इसके पास हो, half CV square, तो वो half CV square यहाँ पर आ गई, तो अब आपको यह तो clear cut पता लग गया, कि loss कितना हुआ है, half CV square, भई, half CV square इसके पास, साथ में गई इस कैपिस्टर के, और इसने 2 दिया, तो फिर वो 2 बन गया, तो इसके मतलब क्या हुआ, आधी कि loss होगी, और आधी है energy, half CV square यहाँ के पास, पहले से आगी थी, answer अपना half CV square अच्छी, यहाँ से मैं समाझ आ लगता है, ठेकिन फिर भी हम formula में पूट करने में, वगड़न कितना हुआ, वगड़न क्या है, 2 CV square, उसके बाद minus का sign, इसकी final energy कितनी है, answer है, 2 CV square, minus, initial energy कि इतनी है, 0.5 CV square, अच्छा भई, बहुत बढ़िया, यहाँ से कितना बच्छा, 2 में से यह गया तो, 1.5, 1.5 CV square, alright, यहाँ से हमने देखा तो कितना था यह, 2 CV square, minus का sign, बराबर कितना आता है, 2 CV square में से half गया तो कितना, half CV square यह बलकुल सही बात है, और हम यही तो कह रहे थे कितना था है, अपना heat loss का, heat loss आपका आया, half CV square, क्या आपको बाते के लिए रहे हैं, चीज़े समझ आ रही है, अगर आपको चीज़े समझ आ रहे हैं, तो बिलकुल इसको लिखते रहे हैं, एक एक चीज़ नोट डाउन करते रहे हैं, नोट डाउन करने से क्या होता है, कि कोई clarity आ जाते हैं, कि किस तरीके से हम लोग इसको discuss करते हैं, कैसे इसका answer निकालते हैं, बहुत जल्दी से से लिख लीजेगा, और मैं अगलानी medical नेने वाला हूँ, कि किस तरीके से हम लोग calculate करते हैं, एक और question लेंगे, और उस question के बाद फिर हम लोग आगे बढ़ जाएं कि मैंने हटा दिया, और आप एक नया question लेता है, बहुत ध्यान से चीज़ों को समझते लिखते रहें, मैं आपको repeat कर रहा हूँ, बार-बार यही बात बोल रहा हूँ, कि आपको लिखते रहना है, अगर आप notes बनाते रहेंगे, तो चीज़े clear रहेंगी, एक और question लेता दि negative V volt की battery से जोड़ा हुआ था, फिर उसके बाद हमने इसको एक external battery से connect कर दिया, external battery से connect करने के बाद क्या हो गया बच्चों, वो जो external battery थी, थोड़ा सा कुछ change करना है question में, external battery थी, उसमें जो potential था, वो potential V नहीं लिया, हमने 2V लिया, बट उसमें ये वाली plate को हमने negative charge लिया, opposite जीट कर लिया, और इसको क्या कर लिया, इसको हमने, इस तरीके से ले लिया, और इसको हमने क्या ले लिया, 2V, minus, plus, plus, minus, आप इस cancer बताएंगे क्या है, ये आपको solve कर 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 बताना है, एक और question मैं है आप लिख रहा हूँ, वो भी आपको solve कर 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 बताना है, दोनों questions का answer chapters की, यहाँ पर हम लोग बात करें, तो यह आपका पहले जोड़ा हुआ था, plus, 3V से, फिर हमने इसको जोड़ दिया, VV से, plus, minus, तो इसका भी आपको answer बताना है, कि इस cancer भी क्या हुगा, राइट, तो इस बीसे आप लोग solve करना start करेंगी, किस तरीके से मैं इसको solve कर सकते ह और complete कहानी, इसकी क्या है, चलिए, अब मैं आपको दूसरे type के कुछ questions बताता हूँ, कि वो questions क्या-क्या है, इस cancer आए तो आप मुसे जरूर कमेंट करेंगी, कि क्या आप cancer आता है, अभी हटा रहा हूँ मैं से, चलिए बच्चो, अब हम लोग एक और तरह के numericals को discuss करते हैं, और किस तरह के numericals के हो सकते हैं, अब ये start करता हूँ मैं, ध्यान संदा मेरी बात को, बच्चो कर माल लीजिए, मैं आपसे बात करूँ, कि हमने दो capacitor लिये, एक capacitor की कहानी हमने पढ़ लिये, हमने दो capacitor लिये, हमारे पास ये दो capacitor है, उन दोनों capacitor को पहले हमने charge किया, पहले हम मैनिस, प्लस मैनिस, फाइफ वोल्ट बेटरी से, इनिशियली, हमने एक दूसरा capacitor लिया, दूसरा capacitor हमने लिया, उस दूसरे capacitor को हमने माल लिया, माल लीजिए, वो 2 माईक्रो फेरेड का है, और हमने उसको जोड दिया, किसी भी external source से, प्लस 10 वोल्ट माल लेता है, 10 वोल्ट स अब हमने इन दोनों ही capacitor को आपस में जोड दिया, पॉस्टिव को पॉस्टिव से, नेगेटिव को नेगेटिव से connect कर दिया, अब इसको पॉस्टिव नेगेटिव से connect करने के बाद, ध्यान से सुनना मेरी बाद, प्लस 10 वोल्ट, प्लस 5 वोल्ट से जोडने के बाद, हमने अच्छे से चीजों को सुनते रहिए, लिखते रहिएगा, मैं start कर रहा हूँ, start कर रहा हूँ के, start करूँ, start कर पता चलो, यह तो हम ले जोड़ा, तो जोड़ने क बाद क्या charge flow होगा, अंसर है हाँ charge flow होगा, अगर charge flow होता है, तो यहाँ पे 10V और यहाँ पे 5V, तो higher potential to, higher potential to, ही आ जाता तब तक ये पूरा charge transfer होता रहेगा तो equal potential कब आएगा वो उसके लिए हम लोग start करते हैं कि कितना charge यहां से transfer हो जाएगा वो charge निकाल लेते हैं फिर equal potential जिस पर ये stop हो जाएगा charge वो potential निकाल लेते हैं फिर उसके बाद कितनी पहले इसके पास energy थी वो energy निकाल लेंगे minus कर देंगे कि finally तब इसका potential V हो गया जो भी potential आएगा उस potential के बाद इसके पास कितनी energy हो गई उन दोनों का हम लोग अगर relation या difference निकालेंगे तो हमरे पास क्या आएगा loss in energy heat loss कितना हुआ energy फिर में method start करने से वह उनको बता दू कि यहाँ पर कितना charge है तो अपने पास charge का formula q is equal to cv यहाँ पर कितना charge है तो 10 into 2 is what यहाँ पर charge है 20 plus का 20 plus का यहाँ पर charge है plus का 15 same यहाँ पर कितना है यहाँ पर minus 20 है और यहाँ पर क्या है plus 15 है बच्चों ध्यान देना मेरे यहां पर प्लेस 15 है, यहां पर प्लेस 20 है, यहां पर माइनस 15 है, और यहां पर क्या है अपका, माइनस 20 है, यहां से जो चार्ज आया, वो चार्ज माल लीजिए, चार्ज यहां से फ्लो हुआ, माइनस Q, मिन्स यहां से चार्ज Q गया, तो हमने क्या कर दिया, टोटल चार्ज 20 था उसमें से माइनस कर लिया कि चार्ज को हमने क्यों को यहां पर जाके क्या हुआ वह वाला चार्ज एड होता रहा ऐसे यहां पर आया तो यहां पर चार्ज आया फिर यहां से निकला फिर यहां पर एंटर हम ऐसी बाते कर सकते हैं कि यहां से चार्ज फिर से निकला होगा औ और वो charge flow रहत अपने पास Q, ये कब तक flow हो जाएगा, ये तब तक flow उतर रहेगा, तब तक इसका एक potential, दोनों का एक common potential equal नहीं आजाता V, clear है, इनके potential starting में कुछ भी थे, लेकिन बाद में इसका potential भी कितना हो जाएगा V, और इसका potential भी कितना हो जाएगा V, तब potential equal हो जाएगा, तो charge का flow up का बंद हो जाएगा, तो ये दोनों का potential क्या हो गया, equal equal, तो इसका भी potential अगर माल लीजे मैं कहता है, इसका potential माल लीजे, after charging V1 हो जाता है, और इसका potential मैं माल लेता हूँ, V2 हो जाता है, तो यहाँ पर V1 और V2 दोनों बराबर हो जाएंगे और वो किसके बराबर मार रखे है हमने V के बराबर तो इसका potential V1 क्या होगा इसका potential V1 कितना होगा भई इसका potential V1 होगा V is equal to what V का formula पर यहाँ पर लिख रहा हूँ V is equal to what Q by C अगर V is equal to Q by C है तो यहाँ का potential होगया Q कितना Q is basically charge on positive plate ध्याँ से सुने इस वाले charge गम लेंगे तो यहाँ पर कितना होगा चार्ज आपका तो चार्ज होगा प्लस 15 प्लस Q by 3 that is equal to V2 कितना होगा तो यहाँ का चार्ज कितना है प्लस 20 माइनस Q अपान 2 अगर अब हम इनको cross multiplication में solve करते है तो यहाँ से कितना आ जाता है बच्चों 15 to 30 प्लस Q is equal to 60 माइनस Q और यहाँ से हम solve करेंगे तो कितना आ जाएगा यह जल्दी solve करें बच्चों यहाँ से से वालेज में उसको उदर लेए तो यहाँ से क्या होगा अपका 2Q हो गया that is equal to 30 और यहाँ पे Q is equal to what 15 चार्ज की वैल्यू 15 आती है 15 आती है क्या चेक करते है 15 plus Q चार्ज अपान कापसिटेंस Q बाइस ही यहाँ का चार्ज plus 20 minus Q plus 20 minus Q अपान 2 इसको हमने चेक दोनों को बराबर बराबर पुट किया क्योंकि इसका प्रिंशल इसका प्रिंशल क्यों होगा बराबर होगा इसको सॉल करते तो कितना है 30 हो तेरी यहाँ पर 2 आना चाहिए था बहुत चोड़ी से मिस्टेक हुई 2Q और यहाँ पर भी क्या आएगा यह आपका हो जाएगा 3Q तो यहाँ से यह कितना हो जाएगा 5Q मैं सोची रहा था 5Q और यहाँ से तको सॉल क्या तो कितना आता है भाई साब यह आता है फिर यहाँ पर 6 तो आपको चार्ज की वैल्यू कितनी आती है यहां से 6 वोल्ट ओके ध्यान से अच्छ वह ध्यान से बहुत ध्यान देना है हमें यह यह तो यह क्या है आपका माइक्रो कुलम् और चोड़ी समय सिख थी यहां पर में इसको क्या किया तो Q is equal to कितना है प्लिस यहां पिर चार्ज की वैल्यू है पर पास 6 वैल्यू कुलम् यहां से फ्लो हुआ अच्छा चार्ज तो 6 वैल्यू क्या प्हले था 6 यहां से निकल गय कर लिए न भै यह कैसा आया प्लस 14 जी प्लस 21 यहां का 21 है यहां का 14 है कर 21 यहां का और इसको मैं डिसकॉस करूँ यहां से तो यहां का प्रइंचिल कितना आ गया 7 वोल्ट 7 वोल्ट आपका common potential हो जाता है तो हमने यहाँ से निकाल लिया कि common potential in that particular case is what? 7 वोल्ट तब यहाँ पर एक particular potential आया तो इस potential को हमने नहां पर लिख लिया कि हमारा common potential है अब इस common potential के बाद हम बात करते है कि कितना energy का loss हुआ तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा initial energy कितनी थी वो निकालनी पड़ेगी फिर हमें क्या करना पड़ेगा final energy कितनी होगी इसके पास वो निकालनी पड़ेगी तो पहले initial energy निकाल लेता हूँ यहाँ के starting की इस वाले capacitor की initial energy कितनी होगी तो energy का formula है half c v square हाफ c की वैल्यू कितनी है थ्री तो अपने बच्चों को सॉल्व कर लिया यह अहां पर आ जाता है आपका बाल लीजिए आप 25 को सॉल्व किया 75 अपने पास यह क्या है यह अपने पास आती है इसकी इनिशिल अनर्जी अब अगर मैं इसकी इनिशिल अनर्जी की बात करूंगा तो इसकी इनिशिल अनर्जी कितनी होगी वो भी ऐसे निकालेंगे हम लोग फिर से हाफ cv स्क्वेर यहां पर फिर से हम लोग हाफ cv स्क्वेर करते तो यह तो होगिया, half यहाँ पर c की value होगी 2 और v कितना है अपना 10 तो कितना होगिया यहाँ पर आ गया क्या आपका initial energy इसके लिए 100, इसके युनिट साप लिखते रहे ना, इसके 100 है, इसके यह है, तो यहाँ पर total energy कितनी हो, initial total energy, basically मैं इसको total energy को initial energy लिख लेता हूं, त तो that initial energy तो what, 100 plus 35, यह नहीं कि 115, mind it, यह हमारे पास initial energy आई, final energy कितनी आती है, तो final potential कितना था अपना, अपना final potential था 7 वोल्ट, यह 7 वोल्ट आपका final potential है, अगर यह final potential 7 वोल्ट है, और यह हमारे पास दो capacitor पैलल में जोड़े हुए हैं, दो की पैलल में जोड़े हुए हैं, अपिसेंस को, c1 plus c2, तो कितना हो गया, 3 or 2, 5, तो इसकी भी energy निकाल लेते हैं, यहाँ पर हम इसकी energy निकाल लेते हैं, इसकी energy का formula क्या हुआ, half cv square, half c कितना है आपका, 5, v कितना है आपका, 49, इसको solve करेंगे तो आता है कितना, इसको solve करके आता है, 122.5, 122.5, यह इसकी units है, यह आपके पास कितनी है final energy है, final, इनके combination और इसके equal potential के बाद energy, 120, यह आपकी क्या initial, तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, final energy, तो final energy का formula क्या बना आपके पास, 122.5, यह आपकी final energy होगी, अब हम कितना loss हुआ, वह finally 122 होगी, initial 17, तो जाते, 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 energy का जो loss हुआ, energy का जो loss हुआ, इसके लिए, या फिर मैं कहूंगा, इसको heat loss जो हुआ, that heat loss is 15 units, तो इस तरीके से, इस पूरे format में, हम दो कैपिस्ट्रों कंबाइन करते हैं, तो दो कैपिस्ट्रों कंबाइन करने पर हम इस race की सब्सके heat loss निकाल सकते हैं, क्या निकाल सकते तो बहुत चार्ज होने को तो इंडेक्शन से आए हैं, तो कभी भी, कभी भी मेनी बात सुनना, इस जो ये वाला system है, यहां से, ये जो ये system है, इसमें, चार्ज इधर उदर नहीं होता, यानि इसका total charge हमेशा क्या रहेगा, कंजर भी रहेगा, इसका total charge हमेशा क्या रहेग तो इनको 21 को जोड़ लीजिए, 14 को जोड़ लीजिए, 15 को जोड़ लीजिए, 20 को जोड़ लीजिए, total charge आपके पास जो आता है, वो total charge आता आपका पास, 35, that is total charge, total charge अगर इसका 35 है, अब वहां से, तब हमने इधर उदर चार्ज नास पर हुआ ही नहीं, और इन कैपसिर की plate के पास रहता है, तो capacitance कितनी है, आपके पास total capacitance कितनी है, that is 5, तो यहां से V निकालेंगे तो V is equal to what, again Q by C, Q कितना है, 35 C कितना है, combination का, 5 कितना है, 7, अरे यार, 7 V तो direct ही आ गया, हमें यह सब जिंजट करने की जरूरत ही नहीं है, और अगर यह जिंजट करने की जरूरत नह को में रखके, solve कर लिया, यहनि कि यह वाला जिंजट सा चार्ज निकालके यहां तक के आने का वो आपको नहीं करना पड़ेगा, तो directly भी इस तरीके से potential निकालके, combination निकालके उसको आगे की तरफ solve कर सकते हैं, मैं आपको यह बात बता दू, मिरे बात को सुनना, कि यह हमे का question होगा, उसमें भी हमें heat loss निकालना होगा, मैं बहुत simple simple चीज़े आपको बता रहा हूँ, इसके बाद हम लोग और भी ज़्यादा complicated चीज़े पढ़ने वाले हैं, बहुत ही मुस्किल बाते भी पढ़ने वाले हैं, बट मुस्किल नहीं है, हम सीखेंगे तो समझा जाए बहुत जल्दी से solve करेंगे हम लोग, रफतार में पढ़ेंगे सीज़ को, यह हमारे पास दो capacitor, एक capacitor, दो capacitor, दो नों capacitor को मैं ऐसे जोड़ दिया, ऐसे जोड़ दिया, अच्छा है, बाकी सब तो बताया है, नीच लो बता देते हैं, यह हमारे पास था 3μF का, यह हमारे पास 4μF का, यह हमारे पास पहले जुड़ा था, प्लस 6V से, यह हमारे पास जुड़ा हुआ था, प्लस 4V से, और इस तरीकी से जुड़ने के बाद, उन्होंने कहा कि बताये, यहाँ पर कितना heat loss हुआ, कितना आपका common potential आएगा, और किस तरह सम लोग वो heat loss निकालेंगे, तो य यहाँ का, टूटल चार्ज कितना हुआ, 24 और 12 आएट करिये दलती से, 20, 10, 30, 4, 6, 36, यहाँ पर कितना आगे आपके पास, चार्ज की वैल्यू आगी है, 36, कैसे जुड़ा हुए, यह जुड़ा हुए आपके, पैलल में तो कितना हुए, 7, यह आपके पास जो आगया, that is common potential यह आपका common potential हो जाता है, आप फिर कैसे निकालेंगे heat loss, तो heat loss निकालेंगे तरह का, मैंने सिखाया था कब सबसे पहले क्या करें, सबसे पहले आप यहाँ की initial energy निकाल लें, initial energy के लिए आपके पास formula है, half cv square, value put करेंगे, half c की value 3, v की value 12, 24, half cv square यहाँ से निकल जाएगा, जो की capacitance का combination आएगा, जो कितना होगा, आपका 7, यहाँ से आपके v की value आपके पास common potential की है, और यहाँ भी आप क्या कर लेंगे, half cv square put करेंगे, और यहाँ से निकाल लेंगे, तो energy को निकाल के, आप इस तरीके से इस पूरे equation को solve कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए सबसे ज़् करनी कहीं भी छोड़ी सी mistake ना हो जाए calculation में, अगर छोड़ी सी mistake कोई तो problem हो जाएगी आपको, इसके लावा हम लोग इसको generally ऐसे कर पा रहे था हम लोग कि इसका potential V1 था, इसका potential कितना हो गया था, V2, V1 plus V2, और total potential कितना हो गया था 0, तो V1 plus V2 is equal to 0, मतलब V1 is equal to V2, तब ह अगर वास दो कापसिट रहे थो, अगर माली जी यहीं पर कापसिटर तीन हो जाए तो तो तीन कापसिटर होने के बाद हमें फिर loop laws पढ़ने पढ़ेंगे, जैसे हम wheatstone breeze के बारे में सीखेंगे, हम लोग किर्चॉफ लोग के बारे में सीखेंगे, वहाँ पर हम loop laws सीखेंग तो यह सब पूरी के पूरी कहानी मैं आपको पढ़ाऊंगा register के case में, तब हम register पढ़ेंगे, तो current electricity में मैं आपको करिचाफ लोगी सिखाने वाला हूँ, KVL, KCL, loop laws, junction laws, उसके आपना wheatstone breeze, वह पूरे के पूरी कहानी हम लोग register के साथ सीखेंगे, और तब साथ साथ हम इसम combination की problems भी हम इसमें discuss कर लेंगे, derivation की भी मैं आपको बात कर रहा था आज की derivation में सिखाना है, तो हम लोग derivation next video में सिखते हैं कि किस तरीके सम उसको drive किया, देखते हैं टाइम अगर रहता है तो आप इस पूरी कहानी को लिख लीजेगा जल्दी से, कैसे हम इसको solve किया हलो बच्चो, आज हम लोग capacitor में loss of energy की बात करेंगे, loss of energy की हम बात करें तो loss कैसे होता है energy का, उसके बारे हम बात करने दिखीगा, अगर हम लोग 2 capacitor को एक साथ combine कर दें, तो 2 capacitor को एक साथ combine करने पर, जो उनमें charges का transfer होता है, उस charges के transfer की वज़े से, energy heat की form में loss हो जाती है, औ उस loss के बारे में हम आज एक derivation सीखने वाले की कैसे हम उस loss को calculate करते है, heat loss means loss of energy, मालीजी हमारे पास एक capacitor है, जिसका capacitance है C1 और उसका potential है, वो potential है V1, तो confirm है कि उसकी energy कितनी होगी, half of C1 V1 square, ऐसे हमारे पास एक दूसरा device है, दूसरा capacitor है जिसकी capacitance C2 है और potential उसका, V2 है, तो उसकी energy कितनी होगी, तो उसकी energy होगी, half C2 V2 square, अगर हम इन दोनों capacitor को, दोनों devices को parallel में combine कर दें, तो parallel combination के बाद, उनका जो common potential होगा, that common potential V common is equal to, बिसके लिए potential का फॉर्मला होगा उता है Q by C, तो total charge upon total capacitance, तो total charge कितना होगा, वही पहले के पास कितना charge होगा, तो Q is equal to what, Cv means C1 V1 plus, दूसरा के पास कितना charge, C2 V2, C2 V2 divided by common capacitance, C1 plus C2, common capacitance this, तो common momentum से कितना होगा, यह होगा, अब energy का loss कैसे निकालते हैं, energy का loss निकालने का तरीका है भाई, आपके पास पहले originally अलग-अलग capacitors थे, उन capacitor की original energy, means O original, E original, minus उसके पास आपकी energy new, जो बाद में energy आई, वो energy, तो उन दोनों energies को difference होगा, that is what, loss of energy, अब energy initially इसके पास कितनी थी, तो original energy थी उसके पास, भाई साब मैं यहां से लिखना, शाट कर दो, पूरी का पूरा कहानी हम पढ़ने वाले, half C1 V1 square plus half C2 V2 square, right, यह आपकी है original energy, इसके बाद minus आपकी नई energy, नई energy कैसे आईगी भाई साब, नई energy आईगी, half of नया equivalent का पूरा कितना होगा, C1 plus C2 into नया common condition कितना होगा, C1 V1 plus C2 V2 divided by C1 plus C2 और इस पूरे का होल स्क्वेर, clear है भई, अब इस में से, इस total में से, इसको minus कर देंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, loss मिल जाएगा, अब इसको solve करने का अंतरीका, simple mathematics है, C1 C2 की power 1 है यहाँ पर, C1 C2 की power 2 है यहाँ पर, एक ने दूसरे को उड़ा दिया, इसकी power कतम होगी, तो क्या बच गया यहाँ पर, यहाँ पर बचता है आपके पास, half of C1 V1 square plus half of C2 V2 square minus, बचता है आपके पास, half, यह हट गया, क्या बचा, C1 V1 plus C2 V2 का square, और अपन में इसकी power मार देंगे, तो क्या यहाँ गया बच गया था, C1 plus C2, यह आपके पास बचता है, अब इसमें हमने देखा कि इसके नीचे तो 1 है, half, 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 बाहर निकाल लेंगे, इसमें से C1, C2 है, तो हमने यहाँ से, पहले half को बाहर ले लिया, 1 by 2 हमने बाहर लिख दिया, हमारे पास जो LCMIS का, वो हमने देख लिए कितना है, C1 plus C2, यहाँ से हमारे पास जो डेटा बचा, वो क्या बचा, C1, V1 square, plus C2, V2 square, minus, half को बाहर ले लिया है, तो यहाँ पर आपके पास बचता है यह, close कर देता हूं, bracket, यहाँ पर बचता है आपके पास, C1, V1, plus C2, V2 का, whole square, यह पूरी कहानिया आपके पास यहाँ से बचती है, इन brackets को अगर हम open कर दे, अच्छा, मैंने LCM भी लिया था यहाँ पर, तो मुझे इसके साथ इसको लिखना पड़ेगा, और यह, अगर मैं यहाँ पर लिखता हूं, तो देखिए, यहाँ से यह data बन जाता है, यह अभी इससे बाद में LCM लिया, तो यहाँ से यह 1, और 7 में आपके पास आया, अगर मैं इस पूरे bracket को उपन करता हूं, अब देखो क्या होगा, यह तो हाफ common ही चल रहा है, यहाँ से यहाँ तक, हाफ तो common ही रहा, यहाँ से इसको solve किया, तो यह इसको solve करेंगा, तो क्या हैगा, C1, C1 square, V1 square, plus C1, C2, V2 square, plus C2 यहाँ जाएगा, तो क्या, C2, C1, V1 square, and then plus C2, V2 square, minus, इसके bracket को A plus B common करते तो क्या जाता है, फिर से हम minus को common ही रखते हैं, और यहाँ पर bracket, और यह क्या है, C1 square, और V1 square, plus C2 square, और V2 square, plus 2, C1, C2, V1, V2, और bracket closed, और यह पूरा system मारे पास यह रहा, यहाँ से अगर देखेगा, मैं अगर इस minus के sign को यहाँ से अंदर reduce करता हूं, तो क्या हो जाएगा, इस bracket को चलो मैं हटा देता हूं, तो यह भी minus हो गया, यह plus B क्या हो गया, यह plus B हो गया, यह minus B क्या हो गया, यह plus B हो गया, minus हो गया, कुछ cancellations हो रहे हैं, C1 और V1 वाले square वाले, C2 और V2 square वाले, बचता है यहाँ पर C1, C2, C1, C2 और C1, C2 common, half तो पहले से ही था half बहार है अपने पास आया अच्छा नीचे हमने लिखना चाहिए था इसमें यह इसके LCM में लिखना चाहिए था C1 प्लस C2 तो यहां से C1 C2 और यह सब बहार आ गए तो यह यहां पर आ गया C1 C2 बहार upon इसको भी बहार ले ले तो क्या बसता है C1 प्लस C2 यह डेटा बचा और इसके multiplication बसता अपने पास क्या V2 स्क्वेर V1 स्क्वेर और V1 V2 2 के साथ V1 स्क्वेर माइनस और इस प्लस V2 स्क्वेर माइनस 2 V1 V2 और यह पूरे का पास half C1 C2 upon C1 प्लस C2 और यहां से V1 माइनस V2 V1 माइनस V2 का स्क्वेर यह अपने पास आया लॉस इन एनर्जी एनर्जी का लॉस कैसे देखेंगे यह प्लस है यह माइनस है कि प्लस है इनर्जी आपकी औरिजनल बड़ी है या निव बड़ी है वो कैसे चेक करेंगे तो वो चेक होगा half C V2 actually है यह half C V2 यह half positive है C1 C2 upon C1 पलस का यह भी 80 positive है और किसी का भी square भी positive होता है इसका मादब आपकी एनर्जी कान से बड़ी है और इसनल वाली एनर्जी आपकी बड़ी है निव से इसका मादब आपके पास जो loss इनर्जी आता है वो क्या आता है positive आता है positive आया बच्छे यह हमने loss of energy का direction सीखा यह आपका एक final formula बना जो आपको याद रखना है हमीशा कितना loss होता है इससे पहले मैंने आपको numerical सिखाए थे कि कि इस तरी कि से लोग परलल में kapasito को जोड़ते हैं तो loss आता है एक बेटरी के साथ जोड़के अकेले kapasito को solve करतें तो कैसे loss आता है क्यों हम निकाल पाते हैं loss, loss का का कारण क्या होता है, कितना loss आता है, कैसे loss होता है, सारी बाते मैंने आपको सिखाए है आप लोग इन सब को जो मैंने पढ़ा है कापस्ट्रमी से पहले मैं 7-8 वीडियोज अप्रोड कर चुका हूँ उसमें complete data detail में दिया हुआ है मैंने सब को आप एकटे से लिख लीजेगा पूरे का पूरे को उनके पूरे के notes बना करके अगर बहुत सारे formula आपके पास हो गए हैं उन सबसे नुमेरिकल को solve करते रहे हैं मैंने आपको content wise एक परसेंट भी कमी नहीं चूड़ी है हर एक point बताने की मैंने कोसिस की हुई है सारी बाते मैं आपको सिखाऊंगा इसके बाद charging, dis charging का थोड़ा सा part बचता है बाकी जो बचता है वो आपका बचता है आपको बहुत अच्छे से सारे formula याल रखने है और ये सारी वीडियो से देखते रहने हैं तब तक के लिए, thank you very much